Hello students, today I am going to start a new chapter of sociology, chapter 1, so Society and Social Changes Part 2. Please do write, like and subscribe my channel and share it with your friends so that you can get more further updates. So we were here in pluralities and inequalities among society. तो ये भी एक तरीके का इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि समाज में क्या है असमानताएं। तो देखो असमानताएं तो विश्व में भी हैं, तो एक तरीके से हम देखा जा सकता है कि ज़्यादा समाजों से जुड़े हुए हैं या हम विदेशियों के बीच हमारे समाज की बात करते हैं तो हमारा मतलब है भारतीय समाज से ही है। लेकिन भारतीयों के बीच में हमारे समाज को भाषा, समुदाय, धर्म या जाति अथवा जनजातियों के संदर्भ में लिया जाता है। तो यह एक विविध है, एक बात है और एक ये निर्णय करने में कठिनाई पैदा करता है कि किस समाज की बात हम कर रहे हैं। लेकिन शायद लगता है कि ये समाज का बहुत बड़ा समुदाय अकेले समाज शास्त्रियों का ही है। तो जैसे कि इसमें लिखा है the diversity makes in deciding the society, we are talking about the difficulties but difficulty of mapping society. तो हमें देखना है कि क्या मैपिंग है हमारी सोसाइटी की। तो ये एक इंडियन फिल्म है, सत्यजीत राय वंडर ने, इन्होंने बहुत अच्छा लिखा है। तो ये इंग्लिश का मैं हिंदी में बता देती हूँ। हैं क्या आप शहर को पीछे छोड़ गाँव में जाएंगे जहाँ विशाल चिर, चिरागों या है या चरवाहा बांसुरी बजाते हैं? आप क्या साफ सुथरी और ताजगीन फिल्में बना सकते हैं जिसे एक नाविक के गीत और एक मोहक कर ले? अथवा आप इतिहास के पीछे महाकवियों में जाएंगे जहाँ पर दैत्यों और देवों ने महान संग्राम में जन्म लिया है और ये कार्य किया है? या आप इसमें हिस्सा लेंगे जिसमें भाइयों ने भाइयों का संहार किया है? अथवा आप वही ठहरे रहेंगे जहां आप हैं वर्तमान में? यदि इस विकट भीड़ भाड़ चकाचौंध भरे शहर के बीच आप एक कोलाहल या दृश्य में परिवर्ष करते हैं तो। तो इतना प्यारा इन्होंने यहाँ पर एक तरीके से बहुत मोटिवेशनल लाइन लिखी है। तो ये क्वेश्चन है कि हमें क्या फोकस करना है। सबसे पहले हमें क्या फोकस करना है अपनी लाइफ में आगे, और उसको हमें कैसे अपने समाज में लेके आना है। तो समाज शास्त्र या हम कहेंगे Sociology का सबसे मुख्य प्रश्न है कि समाज में किस चीज़ पर हमें ध्यान केंद्रित करना है।
और हम सत्यजीत राय की ये टिप्पणी भी याद रख सकते हैं, जो कि उन्होंने ये रोमांटिक चित्रण भी यहाँ पर दिया है। The first time I saw him, we shall be sitting on a dusty road in front of one of the small thatch roof tea shop in the village. इसका मतलब है, जब मैंने उसे पहली बार देखा तो वह गांव के खप्पर की छत वाली चाय की दुकान के सामने धूल भरी सड़क पर बैठा था। जानबूझकर अपना गिलास और प्लेट अपने बगल में रखा हुआ था और दुकानदार के लिए एक मूक संकेत था कि वह अछूत को चाय खरीदनी है। तो ये एक फोर्टी वर्षीय पुरानी ये एक स्टोरी है जे 1978 में पोर्ट्रेट करी गई थी कि किस तरीके का हमारा अमृता सेन ने एक बहुत अच्छी लिखी है कहानी कि some Indians are rich most are not, कि कुछ भारतीय अमीर हैं अधिकांश नहीं हैं, कुछ बहुत अच्छा तरह से शिक्षित हैं, कुछ निरक्षर हैं, सम आर इलिटरेट, या हम मान सकते हैं कुछ बहुत विलासिता में है, बहुत अच्छा जीवन ज़िंदगी जीते हैं, जबकि दूसरे थोड़े से परिश्रमिक हैं और उनके कठोर परिश्रम रहता है। कुछ रा, राजनैतिक रूप से शक्तिशाली होते हैं, लेकिन कुछ दूसरे किसी भी चीज़ को प्रभावित नहीं कर सकते। कुछ के पास ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए अनेक अवसर हैं, जबकि अन्य के पास अवसरों का निरंतर अभाव है। कुछ के प्रति पुलिस का व्यवहार सम्मानजनक रहता है, जबकि अन्य कुछ के लिए अत्यधिक असम्मानजनक रहता है। तो ये असमानताओं में कुछ विभिन्न प्रकार हैं, इनमें से प्रत्येक कुछ गंभीर चिंतन का आवश्यक है। तो ये अमृता जी ने 2005 में 2000 यहाँ पर लिखा था और ये हमें बहुत बड़ा आज की हमारी सोसाइटी के बारे में हमें बहुत ज़्यादा बताता है कि आखिर ये क्या हो रहा है। इसके बाद ये एक्टिविटी है, ये आप अपनी बुक में देखेंगे। फिर है फोर्थ पॉइंट, इंट्रोड्यूसिंग Sociology. आखिर ये Sociology है क्या, व्हाट इज़ Sociology हमेशा पूछा जाता है। तो Sociology क्या है? एक समाज का अंत संबंध या एक रूप, एक अध्याय है, एक समाज शास्त्रीय कल्पना है जो पहले हमें परिचय देती है, एक व्यक्तिगत पसंद या एक नौकरी के बाजार में हमारा परिचय पत्र देने के लिए, चाहे वो एक पॉलिटिकल हो, सोशल हो, इकोनॉमिकल हो, कल्चरल हो, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन हो, इंटरकनेक्टेड हो, या बहुत कुछ सीमाओं में छुपा हुआ हमारा बदलाव हो सकता है। तो अगले कुछ अध्याय में या हम संस्थानों में ये जानेंगे कि समाजशास्त्र कुछ प्रमुख शब्दावली और कल्पनाओं पर भी केंद्रित होता है, जिससे समाज को हमें समझने में।
कुछ वन और समाजों का अध्ययन है और ये एक सामाजिक प्राणी की तरह स्वयं हमारा व्यवहार जानने की कोशिश करता है। तो Sociology एक तरीके से कार्य करने वाला पहला विषय नहीं है। लोगों ने हमेशा उस समाज और समूह को देखा और समझा है जिसमें वह रहते हैं। तो ये सभी सभ्यताओं और युगों के दर्शकों, एक धार्मिक गुरुओं हो या विश्व विशेषताएँ हैं, पुस्तकों से स्पष्ट हो, अपने जीवन और अपने समाज के बारे में सोचने वाला मानव स्वभाव हो या केवल दर्शनीय हो, विचार हो या समिति हो, तो सभी अपना रोज मार्ग की ज़िंदगी के बारे में और दूसरों की ज़िंदगी के बारे में अपने अपने विचार रखते हैं। तो हर किस है एक दूसरे के बारे में अपना विचार रखने के लिए, अपना ऑब्जर्वेशन रखने के लिए, अपना society में चेंज रखने के लिए। तो हमें एक तरीके से अपना ज़िंदगी जीने का विचार रखने का मौका मिलता है। दूसरा, समाज के बारे में हमें योजनाएँ, हमारी धारणाएँ, हमारा सम्मान, हमारा बौद्धिक सब कुछ हमें इसमें ज्ञात होता है। तो भी एक विषय के रूप में हम समाजशास्त्र को समाज के भारतीय एवं विचार दर्शनायक तरीके से हम इसको समझा सकते। तो मानव व्यवहार में ही एक नेतृत्व है और क्या हम इस नेतृत्व को आगे तौर तरीके में लगाते हैं, क्या हम इसको आगे समाज समाजशास्त्र को आगे जानने की कोशिश करते हैं या इनके मूल्यों को जाने या दृष्टि माने, तो हमें इतना मानना चाहिए इस अध्ययन में, जो कि चैप्टर थ्री में हमें Sociology एंड रिलीजन में मिलेगा, कि समाजों में एक अनुभविक अध्याय सबसे बड़ा Sociology है। लेकिन हमें बात करनी है कि क्या Sociology का अर्थ है, क्या मूल्य है इसका सोशल पॉलिटिकल लाइफ में। तो इसको भी हम पीटर बर्गर, जिन्होंने यहाँ पर लिखा है और इन्होंने बहुत अच्छा एक्सप्लेन पॉलिटिकल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट के बारे में, तो इसका भी मैं बता देती हूँ कि इन्होंने कहा है कि किसी भी राजनैतिक या सैनिक संघर्ष के विरोधी पक्ष में जासूस द्वारा इस्तेमाल की गई सूचनाओं को हथियाना काफ़ी फ़ायदेमंद होता है, लेकिन इसका कारण यह है कि एक सफल जासूसी तंत्र की सूचनाएँ पूर्वग्रह से मुक्त होती हैं। यदि कोई जासूस अपनी रिपोर्टिंग अपने अधिकारों से विचारधाराओं या महत्वाकांक्षाओं को ध्यान ना रखता हो और उसकी रिपोर्ट ना सिर्फ अपने पक्ष के लिए अनुपयोगी होती हो बल्कि विरोधी पक्ष के लिए भी होती है, तो यदि वह उसे हथियाना चाहे तो एक समाजशास्त्री या Sociology काफ़ी महीने में ऐसा ही एक जासूस है। उसका काम यह है कि वह निश्चित क्षेत्र में अधिक से अधिक रिपोर्ट तैयार करे। तो ये है एक सोशलॉजिस्ट का काम। तो व्हाट डू यू मीन, मतलब है क्या आप जानते हो Sociology? इसका यह अर्थ निकाला जाए कि समाजशास्त्री की अपने अध्याय में उद्देश्य के बारे में जानने अथवा उस काम के प्रति जिसके लिए समाजशास्त्री जानकारियाँ जुटाई जा रही हैं, कोई सामाजिक जिम्मेदारी नहीं। उसकी जिम्मेदारी भी उतनी ही है जितनी समाज के एक नागरिक की होती है। लेकिन यह पूछताछ समाजशास्त्री पूछताछ नहीं है, ये तो एक जीवन ज्ञानी या जीविकाएँ ज्ञान की तरह है जिसका उपयोग या तो स्वस्थ करने या ख़त्म करने के लिए होता है। तो अब हमें ये भी मानना पड़ेगा कि ये बिगनिंग है कि एक साइंस है या एक ऑब्जर्वेशन है या एक फिलोसॉफिकल रिफ्लेक्शन है या एक थियोलॉजिकल कंटेम्प्रेरी है, Sociology है या ये एक प्रोसीजर है जिसको हम अपने जीवन शैली में ले सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा सवाल है कि आखिर Sociology क्या है और ये हमारी society में कैसे इम्प्लीमेंटेड पार्ट प्ले करता है और Sociology की ज़रूरत क्यों है। क्योंकि ये हम ये मान सकते हैं कि सामाजिक तुलना, सामाजिक क्षण या कुछ भी का भूमिकाएँ, प्रतिक्रियाएँ या जो भी समाज के बारे में दायित्व है, तो ये हमारे चैप्टर 5 में भी हम आगे। अब इस बात मैं पार्ट 3 में शेयर करूँगी आपका। Thank you.